दोस्तों आप यहाँ पर लाइव देख सकते हो, हमने बैंक ऑफ बड़ौदा के bob world mobile app के थ्रू लोन के लिए अप्लाई किया और हमारा यहाँ पर डेढ़ लाख रुपए का जो लोन है वो बिना किसी डॉक्यूमेंट के ही अप्रूव हो गया। यहाँ पर आप देख सकते हो लिखा हुआ है thank you, your loan amount डेढ़ lakh rupees one lakh fifty thousand only has been disbursed in your account number. और आगे हमारा अकाउंट नंबर है। इसके अलावा नीचे यहाँ पर हमारा रेफरेंस नंबर है जो हमें अप्लाई करते टाइम मिला है। इसके अलावा नीचे हमारा लोन अकाउंट नंबर भी बताया गया है जो कि हमारा लोन अकाउंट खुला है।
दोस्तों अगर आपका खाता बैंक ऑफ बड़ौदा के अंदर है और आप बैंक ऑफ बड़ौदा का जो bob world mobile app है आप इसको चलाते हैं, आप इसको यूज में लेते हैं, तो क्या आपको पता है कि आप बैंक ऑफ बड़ौदा के bob world mobile app के थ्रू पचास हजार रुपए से लेकर पांच लाख रुपए तक का इंस्टेंट पर्सनल लोन ले सकते हैं। bob world mobile app से लोन लेने की खास बात यह है कि इस वाले ऐप से लोन लेने के लिए आपको कभी भी बैंक नहीं जाना होता, सिर्फ आपको अपने मोबाइल फोन से अप्लाई करना होता है और तुरंत ही आप यहाँ पर जितने रुपए के लोन के लिए एलिजिबल होते हैं बिना किसी डॉक्यूमेंट के और बिना बैंक जाए तुरंत ही आपका जो पैसा होता है इंस्टेंट ही सिर्फ पांच मिनट के अंदर आपके बैंक अकाउंट के अंदर ट्रांसफर कर दिया जाता है। अगर आपका खाता बैंक ऑफ बड़ौदा के अंदर है और आप बैंक ऑफ बड़ौदा के mobile banking app bob world से अगर आप लोन लेना चाहते हैं तो आपकी जो एज है इक्कीस साल से लेकर साठ साल के बीच में होनी चाहिए। इसके अलावा bob world से लोन लेने पर आपसे किसी भी प्रकार का कोई भी फिजिकल डॉक्यूमेंट नहीं मांगा जाता, ना ही आपको कोई भी किसी प्रकार का फिजिकल डॉक्यूमेंट बैंक में जमा करवाना होता है। बस आपको डिजिटली तरीके से ही अपने आधार कार्ड का नंबर, बैंक अकाउंट का नंबर, इसके अलावा आपके पैन कार्ड का नंबर आपको ऑनलाइन ही डालना होता है और उसी के बेस पर आपका यहाँ पर पांच लाख रुपए तक का लोन अप्रूव हो जाता है। तो अगर आपका भी बैंक ऑफ बड़ौदा के अंदर बैंक अकाउंट है और आप बैंक ऑफ बड़ौदा का mobile banking app bob world use में लेते हैं और आप bob world app के थ्रू लोन लेना चाहते हैं, आप इसका प्रोसीजर जानना चाहते हैं, तो उसके लिए सबसे पहले तो आप इस वाले वीडियो को पूरा देखें। इसके अलावा अभी तक आपने अगर इस वाले वीडियो को लाइक नहीं किया है तो नीचे यहाँ पर आपको लाइक का बटन मिल रहा है, इस पर क्लिक करके आप वीडियो को एक लाइक कर दें। इसके अलावा अगर आप पहली बार चैनल पर आ रहे हैं तो नीचे यहाँ पर आपको सब्सक्राइब का बटन मिल रहा है, इस पर क्लिक करके आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें। इसके अलावा नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर लें, जिससे कि मैं जब भी कोई यहाँ पर लोन की न्यू वीडियो डालूं तो उसका जो नोटिफिकेशन है वो सबसे पहले आप तक पहुंच पाए। इसके अलावा अगर आपने अभी तक हमारे इस वाले टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन नहीं किया है तो जल्दी से जाओ और इस वाले टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लो, क्योंकि फ्यूचर में अगर कोई भी लोन से रिलेटेड न्यू स्कीम आती है, न्यू ऑफर आता है, तो उसका जो नोटिफिकेशन होता है, उसका जो अपडेट होता है, वो सबसे पहले आपको इसी वाले टेलीग्राम चैनल पर देखने को मिलता है।
अब आपको bob world app से लोन लेने के लिए सबसे पहले आपको bob world app को ओपन करना है। उसके बाद अब आपके सामने इस तरीके का डैशबोर्ड आ जाता है और यहाँ पर आपको काफ़ी सारे ऑप्शंस देखने को मिलते हैं। तो अब आपको यहाँ पर लोन लेने के लिए यहाँ पर आपको एक सेक्शन मिलता है माई बीओबी का। माई बीओबी इस वाले सेक्शन में आपको थर्ड नंबर वाला ऑप्शन मिलता है डिजिटल लोन का। तो आपको लोन लेने के लिए सिंपली डिजिटल लोन पर क्लिक करना है। उसके बाद अब आपको यहाँ पर एक ऑप्शन मिलता है अप्लाई फॉर पर्सनल लोन का। तो लोन लेने के लिए सिंपली आपको अप्लाई फॉर पर्सनल लोन पर क्लिक करना है। क्लिक करते ही अब आपका पेज यहाँ पर लोडिंग होता है और लोडिंग होने के बाद आपके सामने इस तरीके का डैशबोर्ड जाता है। यहाँ पर आप देख सकते हो साफ साफ लिखा हुआ है डिजिटल पर्सनल लोन। नीचे आप पाओगे तो लिखा हुआ है कि documents required for digital journey, मतलब लोन लेने के लिए आपको कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स देने हैं। लेकिन यहाँ पर आपको कुछ भी ध्यान नहीं देना है, जो जो डॉक्यूमेंट्स आपसे मांगा जाए वो आपको यहाँ पर नहीं देना है, क्योंकि अगर आप bob world mobile app से लोन लेते हैं और अगर आपका यहाँ पर लोन एलिजिबल बता देता है तो यहाँ पर बिना किसी डॉक्यूमेंट के आपको यहाँ पर लोन दे दिया जाता है। यहाँ पर डॉक्यूमेंट में सिर्फ आपको अपना मोबाइल नंबर देना होता है, आपका आधार कार्ड नंबर आपको देना होता है और ज़रूरी है कि आपका जो आधार कार्ड है वो आपके मोबाइल नंबर से लिंक हो। इसके अलावा आपको अपना पैन कार्ड नंबर देना होता है और ज़रूरी है कि आपका जो आधार कार्ड है, आपका जो पैन कार्ड है वो आपके बैंक अकाउंट के साथ लिंक हो। इसके अलावा यहाँ पर आपसे सिक्स मंथ का बैंक स्टेटमेंट भी मांगा जा सकता है। इसके अलावा यहाँ पर वीडियो केवाईसी भी मांगी जा सकती है। इसके अलावा यहाँ पर आईटीआर रिटर्न भी मांगा जा सकता है। लेकिन मैंने आपको क्लियर कर दिया कि अगर आप यहाँ से लोन के लिए अप्लाई करते हैं और अगर आपको यहाँ पर कॉन्ग्रेचुलेशंस करके लिखा हुआ आ जाता है, आपको एलिजिबल बता देता है, तो यहाँ पर बिना किसी डॉक्यूमेंट के आपको यहाँ पर लोन मिल जाता है। सिर्फ आपको मोबाइल नंबर देना है, आधार नंबर देना है और अपना पैन कार्ड नंबर देना है। उसके बाद लोन अप्लाई करने के लिए सिंपली नीचे ऑप्शन मिल रहा है प्रोसीड का, आपको प्रोसीड पर क्लिक कर देना है। उसके बाद अब आपके सामने इस तरीके का डैशबोर्ड आ जाएगा। यहाँ पर आपको अपना मोबाइल नंबर डालना है जो आपका बैंक के साथ लिंक है। जैसे आप मोबाइल नंबर डालेंगे मोबाइल पर एक ओटीपी जाएगा, वह वाला ओटीपी आपको यहाँ पर एंटर ओटीपी इस वाले बॉक्स में डालना है और उसके बाद सबमिट ओटीपी पर क्लिक करना है। उसके बाद अब आपसे यहाँ पर पूछ रहा है कि account holder of bank of Baroda, मतलब आपका बैंक ऑफ बड़ौदा के अंदर अकाउंट है या नहीं है। अगर आपका अकाउंट है तो आपको यस करना है, अगर आपका अकाउंट नहीं है तो आपको नो कर देना है। इसके अलावा अगर आपका अकाउंट नहीं है तो आप यहाँ पर आधार कार्ड को सिलेक्ट करेंगे, यहाँ पर आधार कार्ड ऑटोमेटिक सिलेक्ट हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पर आप अपना आधार कार्ड नंबर डालेंगे, चेक बॉक्स पर क्लिक करेंगे और सबमिट ओटीपी पर क्लिक कर देंगे।
अब हमारा यहाँ पर बैंक ऑफ बड़ौदा के अंदर ऑलरेडी अकाउंट है तो हम यहाँ पर नो की जगह यस को सिलेक्ट करेंगे। उसके बाद यहाँ पर सेलेक्ट वैल्यू पर हमें क्लिक करना होगा और यहाँ पर क्लिक करने के बाद अब हमसे यहाँ पर पूछा जा रहा है कि आप यहाँ पर आधार कार्ड से अप्लाई करना चाहते हो, अकाउंट नंबर से, कस्टमर आईडी से या पैन कार्ड नंबर से। तो हम यहाँ पर अकाउंट नंबर को सिलेक्ट कर लेते हैं। अकाउंट नंबर को सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पर अब हमें हमारा जो भी बैंक ऑफ बड़ौदा है उसका जो भी बैंक अकाउंट नंबर है वो हमें यहाँ पे डालना है। सबमिट ओटीपी पर क्लिक करना है। हमारे अकाउंट के साथ जो भी मोबाइल नंबर लिंक होता है उस वाले मोबाइल पर एक ओटीपी जाता है, ओटीपी डालकर हमें सबमिट करना है।
उसके बाद आप यहाँ पर जितने रुपए के लोन के लिए एलिजिबल होते हैं वो आपके सामने आ जाता है। जैसे आप देख सकते हो हमारे सामने लिखा हुआ आ चुका है, congratulations you have pre approved loan offer up to डेढ़ लाख। मतलब हम यहाँ पर डेढ़ लाख रुपए तक का लोन ले सकते हैं। नीचे लिखा हुआ है रिक्वेस्टेड अमाउंट, मतलब हम यहाँ पर इक्यावन हज़ार रुपये से लेकर डेढ़ लाख रुपए तक का लोन ले सकते हैं। अगर हमें यहाँ पर इस वाले लोन को कम करना है तो यहाँ पर हम एरो के निशान पर क्लिक करके इस वाले लोन को कम ज़्यादा कर सकते हैं। अब हमें यहाँ पर जितने रुपए का लोन लेना हो इक्यावन हज़ार से लेकर डेढ़ लाख का हम यहाँ पर ले सकते हैं। उसके बाद आप नीचे देख सकते हो कि हमें यहाँ पर लोन का रिपेमेंट करने के लिए जो टाइम दिया जा रहा है वो हमें यहाँ पर 18 महीनों से लेकर 36 महीनों का दिया जा रहा है। मतलब हम यहाँ पर इक्यावन हज़ार रुपये से लेकर डेढ़ लाख रुपए का जो लोन है वो 18 महीनों से लेकर 36 महीनों के लिए ले सकते हैं। तो जितना हमें लोन चाहिए वो हमें यहाँ पर ऊपर से सिलेक्ट करना है, जितने महीनों के लिए हमें लोन चाहिए वो हमें सेलेक्ट करना है। उसके बाद नीचे आने के बाद ये हमसे पूछ रहा है कि आप यहाँ पर जो लोन ले रहे हैं आपका लोन लेने का जो मेन पर्पज है वो क्या है। तो सेलेक्ट पर क्लिक करना है और आपको जिस भी केस के लिए लोन मिल रहा है या फिर आपको जो भी इमरजेंसी है आप लोन किस लिए ले रहे हैं उसको आपको सिलेक्ट करना है। उसके बाद ये आपसे पूछ रहा है कि do you want a credit life insurance to secure your loan. अगर आप अपने लोन का इंश्योरेंस करवाना चाहते हैं तो आपको यस करना है, अन्यथा आपको नो करना है। उसके बाद इस वाले लोन का जो पूरा प्रोसेस है वो आपको यहाँ पर बता दिया जाएगा कि यहाँ पर आपका टोटल इंटरेस्ट रेट कितना लग रहा है, प्रोसेसिंग फीस आपसे कितनी चार्ज की जा रही है, आपका स्टाम्प ड्यूटी चार्ज कितना लग रहा है, जीएसटी आपको कितना देना पड़ेगा, इसके अलावा यहाँ पर आपकी जो मंथली ईएमआई है वो कितनी आएगी, इसके अलावा नोट नेट जो लोन का अमाउंट है मतलब आपके बैंक अकाउंट में टोटल कितना लोन का पैसा आएगा, वो सारी चीज़ें आपको यहाँ पर बता दी जाएंगी। अब आपको यहाँ पर जितने रुपए का लोन लेना है, जितने महीनों के लिए आपको लेना है, जिस जिस कारण से आप लेना चाहते हो उन सबको आपको सिलेक्ट करना है। दोनों चेक बॉक्स पर आपको क्लिक करना है और प्रोसीड कर देना है।
उसके बाद अब आपके सामने बेसिक डिटेल्स डालने का ऑप्शन आ जाता है। अब आपको यहाँ पर सैल्यूटेशन पर क्लिक करना है और यहाँ पर जो भी आपका टाइटल है, जो भी आपका नाम है, उसके अकॉर्डिंग जो भी आपका टाइटल है उसको आपको सिलेक्ट कर लेना है मिस्टर मिसेज का। उसके बाद यहाँ पर आपका फर्स्ट नेम ऑटोमेटिक आ जाएगा जो आपका अकाउंट में है, मिडल नेम आपका ऑटोमेटिक आ जाएगा, लास्ट नेम ऑटो ऑटोमेटिक आ जाएगा। अगर ऑटोमेटिक नहीं आता है तो यहाँ पर आपको भर देना है। नीचे आपकी डेट ऑफ बर्थ आ जाएगी, उसके बाद आपका जेंडर आ जाएगा, जो भी आपका पैन कार्ड नंबर होगा वो वाला पैन कार्ड नंबर यहाँ पे आ जाएगा। उसके बाद यहाँ पर आपसे आपका जॉब टाइप पूछा जाएगा, मतलब आप सैलरीड पर्सन हो या फिर आप नॉन सैलरीड हो, तो जो भी आप हो उसको आपको सिलेक्ट करना है। नीचे आपका मोबाइल नंबर आ जाएगा, आपकी ईमेल आईडी यहाँ पर आ जाएगी अगर आपकी बैंक के साथ लिंक होगी। अगर नहीं आती है तो यहाँ पर आप अपने हिसाब से ईमेल आईडी डाल सकते हैं। नीचे आपका आधार नंबर आ जाएगा। उसके बाद यहाँ पर आपकी कैटेगरी आ जाएगी। यहाँ पर आपको अपनी जो कैटेगरी है उसको आपको सिलेक्ट कर लेना है कि आप जनरल, एसटी, ओबीसी किस में आते हैं। नीचे आपका जो भी रिलीजन है उसको आपको सिलेक्ट करना है, यहाँ पर आपको हिंदू करना है।
उस
उसके बाद यहाँ पर आपका जो भी मैरिटल स्टेटस है वो आ जाएगा कि आप यहाँ पर मैरिड हैं, शादीशुदा हैं या फिर अनमेरिड हैं, जो भी आप हैं उसको आपको सिलेक्ट करना है। नीचे आपको आपका जो भी फादर नेम है उनका नाम आपको यहाँ पे डाल देना है।
उसके
उसके बाद नीचे आपका जो भी परमानेंट एड्रेस है जो आपका अकाउंट के अंदर है वो यहाँ पर ऑटोमेटिक आ जाएगा।
उसके
उसके बाद नीचे आपका जो भी प्रेजेंट एड्रेस है वो आपसे पूछा जाएगा। जो भी आपका ऊपर एड्रेस आपको बताया गया है वही वाला एड्रेस अगर आपका प्रेजेंट एड्रेस है तो आपको यहाँ पर इस पर टिक करना है, अन्यथा आपको यहाँ पर अपना जो भी प्रेजेंट वाला एड्रेस है वो आपको यहाँ पर अपने हिसाब से डाल देना है। जैसे हमारे केस में हमारा जो ऊपर एड्रेस है परमानेंट एड्रेस वाला वही हमारा प्रेजेंट एड्रेस है, तो हम यहाँ पर टिक कर देंगे। यहाँ पर टिक करते ही जो हमारा ऊपर वाला एड्रेस था वो यहाँ पर ऑटोमेटिक नीचे आ जाएगा।
उसके
उसके बाद अब हमें नीचे यहाँ पर हमारी ब्रांच सेलेक्ट करने का ऑप्शन मिलेगा। अब हमें यहाँ पर ब्रांच नेम इस पर क्लिक करना है और जो भी हमारी ब्रांच है उसका नाम यहाँ पर आ जाएगा, हमें उस नाम को सिलेक्ट करना है। उसके बाद हमारी ब्रांच जो भी है उसका जो एड्रेस है वो यहाँ पर आ जाएगा। उसके बाद सारी डिटेल हम देखेंगे, हमने फिल कर दी है। उसके बाद नीचे हमें ऑप्शन मिलेगा प्रोसीड का, हमें प्रोसीड पर क्लिक करना है।
उस
उसके बाद अब आपको यहाँ पर आपकी जो बिजनेस डिटेल्स है उसको डालने का ऑप्शन आ जाता है। अब आपसे यहाँ पर आपका जो भी ऑक्यूपेशन है, आपका जो भी व्यवसाय है वो आपसे पूछा जाता है, आपको सिलेक्ट पर क्लिक करना है और आप जो भी करते हैं आपको उसको सिलेक्ट करना है। जैसे आप कोई डॉक्टर हैं तो आपको डॉक्टर को सिलेक्ट करना है, इंजीनियर हैं तो इंजीनियर को सिलेक्ट करना है, अगर आप कोई इंश्योरेंस एजेंट हैं तो आपको इंश्योरेंस एजेंट को सिलेक्ट करना है।
इस
इसके अलावा इस वाली लिस्ट में से आप जो करते हैं अगर उसका नाम नहीं आ रहा है तो यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलता है अदर का, आपको अदर पर क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ पर जो भी आपका बिजनेस आप करते हैं उस वाले बिजनेस का जो भी कंप्लीट एड्रेस है वह वाला एड्रेस आपको यहाँ पे डालना है। यहाँ पर नीचे आपको अपने एरिया का पिन कोड डालना है जहाँ पर आपका बिजनेस है। उसके बाद डिस्ट्रिक्ट स्टेट ऑटोमेटिक आ जाएगा, नहीं आता है तो आपको यहाँ पर लिख देना है। उसके बाद यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलेगा एफिलिएशन सिलेक्शन का, इसको आपको खाली छोड़ देना है, अन्यथा आप चाहो तो इसको भर सकते हो लेकिन आपको भरने की ज़रूरत नहीं है, इसको आपको ऐसे कैसे छोड़ देना है। उसके बाद नीचे आपको ऑप्शन मिलेगा नेचर ऑफ बिजनेस का, मतलब आपका जो बिजनेस है वो किस टाइप का है, मैन्युफैक्चरिंग है, रिटेल का है या फिर सर्विसेज का है, तो जिस टाइप का भी है आपको उसको सिलेक्ट करना है। नीचे आपको चेक बॉक्स पर क्लिक करना है और उसके बाद नीचे आपको ऑप्शन मिल जाएगा प्रोसीड का, आपको प्रोसीड पर क्लिक करना।
उसके बाद अब आपके सामने टर्म्स एंड कंडीशन को एक्सेप्ट करने का ऑप्शन आ जाएगा। आप यहाँ पर सारी टर्म्स एंड कंडीशन को रीड करेंगे। उसके बाद यहाँ पर चेक बॉक्स पर क्लिक करेंगे और सेंड ओटीपी पर क्लिक करेंगे। मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी जाएगा, आप ओटीपी डालेंगे, सबमिट करेंगे। उसके बाद आप देखोगे तो यहाँ पर लिखा हुआ आ चुका है thank you your loan amount पचास हजार has been disbursed in your account number. और यहाँ पर हमारे अकाउंट नंबर आ चुके हैं और यहाँ पर लिखा हुआ आ चुका है कि यहाँ पर आपका जो पचास हजार रुपए का जो लोन है वो आपके अकाउंट में सक्सेसफुली ट्रांसफर कर दिया गया है। और नीचे हमारा जो लोन अकाउंट नंबर है वो भी यहाँ पर आ चुका है। आपने यहाँ पर लाइव देखा, हमने यहाँ पर किसी प्रकार का कोई भी डॉक्यूमेंट नहीं दिया, सिर्फ हमने यहाँ पर हमारा जो आधार कार्ड नंबर है वो हमने यहाँ पर दिया और हमारी जो बेसिक डिटेल्स है वो हमने यहाँ पर सिलेक्ट की और तुरंत ही हमारा जो पैसा है वो हमारे अकाउंट में आ गया। आप यहाँ पर मैसेज भी देख सकते हो, हमारे मोबाइल फोन पर मैसेज भी रिसीव हो चुका है।
ये प्रोसेस करते ही आपका जो लोन आपने सिलेक्ट किया होगा, जो भी आपका लोन अप्रूव्ड हुआ होगा, वो डायरेक्ट इंस्टेंट के इंस्टेंट आपके बैंक अकाउंट में आ जाएगा। और अगर आपको इस वाले लोन का रिपेमेंट करना हो, आपको इस वाले लोन की किस्त चुकानी हो, तो जो भी आपका बैंक अकाउंट नंबर आपने सिलेक्ट किया है, जो भी बैंक अकाउंट नंबर आपने लगाया है जिसमें आपका पैसा आया है, उस वाले बैंक अकाउंट में आपको हर महीने पैसा रखना होगा, क्योंकि जो भी आपकी हर महीने की किस्त आएगी वो आपके सेविंग बैंक अकाउंट से या करंट बैंक अकाउंट से ऑटोमेटिक हर महीने की जो डेट है ईएमआई की, उसको ऑटोमेटिक कट होती रहेगी। तो उम्मीद करता हूं कि बैंक ऑफ बड़ौदा से लोन लेने का जो प्रोसेस है वो आपके समझ में आ गया होगा। अगर वीडियो आपको पसंद आया है, वीडियो को लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें। साथ ही अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करें। इसके अलावा अगर आपको बैंक ऑफ बड़ौदा से लोन लेने में किसी प्रकार की प्रॉब्लम आ रही है तो आप हमें नीचे कमेंट करके लिख सकते हैं, या फिर मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में इंस्टाग्राम और टेलीग्राम का लिंक दिया हुआ है, वहां पर जाकर डायरेक्ट आप हमें इंस्टाग्राम और टेलीग्राम पर मैसेज कर सकते हैं, क्योंकि जो भी हमें वहां पर डायरेक्ट मैसेज करता है हम उनका हंड्रेड परसेंट रिप्लाई देने की कोशिश करते हैं।